pregnancy me nabhi में कई सारे चेंजेस होते हैं। ये नाभि बहुत महत्वपूर्ण है, शरीर का बीचों बीच का पॉइंट होता है और ये वो मीटिंग पॉइंट है जहाँ पे शरीर की बहत्तर हजार नर्व्स आकर मिलती हैं और सेंट्रल नर्वस सिस्टम से कनेक्ट होती हैं। तो अगर इस पॉइंट को नरिश किया जाए तो हमारी बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती हैं, जैसे कि डाइजेस्टिव इश्यूज, आई साइट, जैसे जॉइंट पेन की प्रॉब्लम, पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम, स्ट्रेच मार्क्स की प्रॉब्लम और pregnancy में होने वाली स्किन की सारी इश्यूज को ये ठीक कर सकता है। आध्यात्मिक तौर पे कहा जाए तो ये मणिपुर चक्र का स्थान होता है और ये हमारे फिजिकल लाइफ को इन्फ्लुएंस करता है। इसको नरिश करने से फिजिकल प्रॉब्लम्स दूर हो जाती हैं। तो नाभि में नरिशमेंट कैसे करें, इसके लिए हमको स्निग्ध यानी कि ऑयल की ज़रूरत होती है और कई तरह के ऑयल आप अगर इंटरनेट पर सर्च करेंगे तो आपको मिलेंगे, लेकिन आपके घर में रखे भी ऑयल बहुत ही अमेजिंग है, उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। देसी घी, सरसों का तेल, तिल का शुद्ध तेल, ऑलिव ऑयल, नारियल का तेल, ये सारी चीज़ें लगभग हमारे घर में होती हैं, तो इनको हम नाभि में ऑयलिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। आयुर्वेद के मुताबिक ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो हर प्रेग्नेंट माँ को अपनी pregnancy में रात को सोने से पहले करना चाहिए। केवल दो बूंदें नाभि में ऑयल की डालनी चाहिए हर रात। इससे होठ के फटने की प्रॉब्लम भी दूर हो जाती है, पेट बहुत अच्छा रहता है और ढेर सारे स्पिरिचुअल बेनिफिट्स भी आपको मिलते हैं। आशा करती हूँ आप हमसे जुड़ चुके हैं ऐसे ही अमेजिंग टिप्स को जानने के लिए, देखने के लिए, जो कि आपकी लाइफ को, आपकी pregnancy को बेहतर बनाते हैं। ट्यूसडे को हमारा स्पेशल एपिसोड आता है जो कि पोस्टपार्टम न्यूबॉर्न केयर और मदर केयर को सिखाता है। उसके लिए भी अमेजिंग टिप्स हैं, बहुत सारी महिलाओं को उससे फ़ायदा हो रहा है और आप भी उसका लाभ ले सकते हैं। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.